नमस्कार किसान साथियों, आज हम जानेंगे बहुत ही तेज से छोटे छोटे पौधे ग्रोथ करते हैं। ये इसके अंदर कई सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे जानवरों के लिए बहुत ही उपयोगी होते हैं और दूध की मात्रा बढ़ाते हैं। इसको हम वैसे हरा चारा बोलते हैं, जो पानी के ऊपर तैरते हुए छोटे छोटे पौधे कह सकते हैं। तो इसको हम आसानी से तैयार कर सकते हैं। किस तरह से तैयार करना है कि एक तो हमें सात आठ फीट लंबा अपने को गड्ढा बना लेना है। उसके बाद में उसके नीचे कोई पॉलीथीन वगैरह डाल देनी है। पॉलीथीन डालने के बाद में इस तरह का पूरा शेप बना लेना जिस तरह से आपको दिखाई दे रहा है। ये वैसे सात आठ फीट लंबाई है इसकी और चार पाँच फीट चौड़ाई है इसकी। तो इस तरह से हम गड्ढा करके कर सकते हैं और फिर उसके बाद में हमारे नज़दीकी कृषि विज्ञान केंद्र से या नज़दीकी आसपास से इस तरह का बीज लेके आ सकते हैं हम। जो अगर इसमें अपन देखेंगे तो नीचे से इसमें जड़ें निकली हुई है जैसे इस तरह की। ये इसको हम छोटे छोटे पानी के अंदर तैरते हुए छोटे छोटे पौधे खेच सकते हैं और इसको हम चारे के रूप में काम में लेते हैं। इसे एजोला बोलते हैं साथियों। तो इसको तैयार करने के लिए आपको क्या करना है, इस तरह से गड्ढा करना है। गड्ढे के अंदर पॉलीथीन वगैरह लेनी है और पॉलीथीन लेने के बाद में इसके अंदर हमें 10 किलो ताज़ा गोबर मिलाना है और 10 किलो हमें मिट्टी लेनी है। दोनों को इसके अंदर डाल देना है। डालने के बाद में इसको पानी से भर देना है। जब हम पानी से भर देंगे तब इसको एक दो बार हमें हिला लेना चाहिए। हिलाने के बाद में हम जो बीज लेके आएंगे वो बीज की मात्रा इसमें डाल देंगे। फिर डालने के बाद में ये अपना आप चार से पाँच दिन में डबल तिबल चार गुना पाँच गुना ऐसे ऐसे ग्रोथ होता रहेगा और चलता रहेगा। तो इसे हम महीने में एक दो बार, महीने में एक बार इसका पानी निकालना है। पानी निकालने के बाद में हम इसको अच्छी तरह से फिर वापस ये मिट्टी का घोल डाल देंगे। तो इस तरह से डालने के बाद में हमारा इस तरह से तैयार हो जाएगा। और तैयार करने के बाद में हम पशुओं को पाव पाव भर, दो दो सौ ग्राम, तीन तीन सौ ग्राम ऐसे पशुओं को चारे के साथ में, बांटे के साथ में मिक्स करके खिला सकते हैं। तो ये यूनिट कैसी लगी आपको? ये श्री राम शांता जैविक कृषि अनुसंधान और प्रशिक्षण केंद्र कोटा के प्रांगण पर लगी हुई है और इस तरह से आप भी लगा सकते हो। धन्यवाद साथियों, फिर मिलेंगे हम अगली video के साथ।